अभी तक हमने देखा कि कुब्जा कंस के कहने पर फूल चुनने के लिए गई थी कि मार्ग में नंद नंदन से उनकी भेंट हुई और किस प्रकार कुब्जा नंद नंदन कृष्ण को पाकर उन पर मोहित होती है और किस प्रकार कुब्जा की कुबड़ को मुक्त बनाते हैं कृष्ण और उसके बाद किस तरीके से कुब्जा कृष्ण के रूप में खो जाती है और अंततः वह कृष्ण को सर्वस्व मान लेती है। कुब्जा जो जिसके कुबड़ था वो झुक झुक कर चलती थी और अभी तक धरती से ही उसकी पहचान थी, लेकिन उसके कुबड़ सीधे और सरल हो जाने के बाद वह समूची प्रकृति को निहारने लगी थी। यह उन पर कृष्ण की अनुकंपा थी। वह हृदय हृदय में कृष्ण को चाहने लगी थी और इस तरह कृष्ण की अभिलाषी वह बन चुकी थी। कृष्ण आगे कुब्जा से यह कहकर चले जाते हैं कि मैं दोबारा तुमसे फिर मिलूँगा, लेकिन कृष्ण अभी तक उनसे मिले नहीं हैं। कृष्ण के मुलाकात के लिए, कृष्ण से मिलाप के लिए कुब्जा अनवरत रूप से उनकी प्रतीक्षारत है, लेकिन अभी तक कृष्ण उसके पास नहीं आए हैं और कुब्जा के हृदय में तरह तरह के विचार उठ रहे हैं कि वह विश्वासघाती कब लौटेगा और कब मेरे पास आएगा। आगे के अंशों की व्याख्याएं अब हम देखेंगे। आया नहीं बिसासी अब भी, बस ये आंसू आए, आहा उसी लावण्य सिंधु का रस ये आंसू लाए। प्रतीक्षारत कुब्जा, जिसके पास कृष्ण की प्रतीक्षा है, कृष्ण कहकर के गए थे कि वह जल्दी लौट करके आएंगे, लेकिन वो विश्वासघाती अभी तक लौट करके नहीं आया है। नहीं आया है तो कुब्जा की आंख में आंसू आ गए हैं, अनवरत रूप से आंसू आ रहे हैं और ये आंसू की एक एक बूंद में कृष्ण के प्रेम का समुंदर, कृष्ण के प्रति जो लावण्य भाव कुब्जा के मन में है, ऐसा लगता है कि उसके कुब्जा के आंसू के एक एक बूंद में कृष्ण के प्रेम का लावण्य सागर लहलहा उठा है। पी पी कर मैं इन्हें भाग्य को अब भी कैसे कोसूं, पर अजान इस आतुर उर को कब तक पालूं पोसूं।
आगे कुब्जा कहती है कि अपने इन गिरते हुए आंसुओं को कब तक मैं कोसती रहूँगी, कब तक इन आंसुओं को पीती रहूँगी और कब तक जो मुझसे अजान बने हुए हैं कृष्ण, जिनकी प्रतीति भर मेरे पास हैं, उस प्रतीति को कब तक मैं अपने हृदय के अंतर्गत पालती रहूँ, उनको पोषती रहूँ। आंसू मेरे बह रहे हैं, विश्वासघाती कृष्ण आ नहीं रहा है, यह दुर्दशा का रूप मैं कब तक झेलती रहूँ। आई रात हुआ चंद्रोदय, मैंने यही विचारा, वह शशि है मैं निशि होऊं या वह तमिस्र मैं तारा। आगे कुब्जा कहती है कि रात आई, चंद्रोदय हुआ और मैं इस बेला में अनवरत रूप से उनका विचार कर रही हूँ, आगे भी कब तक विचार करती रहूँगी। ऐसा हो कि इस रात की बेला में जैसे वह रात हो तो मैं चंद्र बन जाऊँ, जैसे वह अंधकार हो, तमिसरा हो तो मैं उस तमिसरा में तारा बन जाऊँ। कहने का तात्पर्य यह है कि कुब्जा हर रूप में, हर ढंग के में ढल करके और कृष्ण के पास बनी रहना चाहती है। यही कुब्जा के हृदय की पिपासा है। हुआ प्रभात और अरुणोदय, गुंजी उर की अलिनी, उसी पूर्व की फटती पौ में उसी हंस की नलिनी। रात के पर्यवसान के बाद प्रभात का आगमन हुआ और प्रभात के आगमन के साथ ही कली कली प्रस्फुटित होने लगी। सूर्य की किरणों का स्पर्श कर हर कली फूल में परिणत होने लगी। कुब्जा भी कहती है कि मैं उसी हंस अर्थात उस कृष्ण को, स्वरूप को पाकर, उसकी याद को पाकर, उसके कृष्ण रूपी सूर्य को पाकर जैसे मेरे हृदय की कुमुदनी भी मानो खिल गई है। चढ़ी बहुत निज नील गगन से, मैंने पार न पाया, ढुलक पड़ी मैं आप ओस सी, हाय आधार न पाया। मैं मानो हंसनी की तरह, पक्षी की तरह उनके अनुराग में, उनके प्यार में ऊपर और ऊपर चढ़ती गई। सारे आसमान में मैं छा गई, आच्छादित हो गई। समूचा आकाश मेरा हो गया, मेरी, मेरे हृदय का जो समूचा स्वरूप है वो मानो आकाश में जाकर के निमग्न हो गया। लेकिन इतनी उनके प्रेम में, उनके अनुराग में इतनी ऊंचे चढ़ने के बाद भी वह विश्वासघाती अब तक नहीं आया, तो मैं इतने ऊंचे स्थान से गिर पड़ी और गिर करके ऐसी गिरी कि मुझे कोई भी आधार मुझे मिला नहीं, कोई जीवना आधार मुझे प्राप्त नहीं हुआ। रह सकता है बस यह पानी उन्हीं नखों पर चढ़ के, किंतु पधारे कहाँ चरण वे लू में जिनको बढ़ के। आगे कुब्जा कहती है कि मेरे प्रतीक्षा का, मेरे विश्वास का सारा का सारा जो रूप है वह रूप जैसे निघट गया है, समाप्त हो गया है। अब तो कृष्ण आए और कृष्ण के श्री चरणों में नमन करके और जो मेरी आँख से आंसू ढलकेगा वह अश्रु बिंदु उनके श्री चरणों में नमन करके उनके चरणों पर ही समर्पित होगा, तभी मेरी बात बनेगी, तभी मेरे हृदय की जो व्यथा है वो व्यथा परिश्रांत होगी। वह भीतर ही रहा व्यर्थ ये द्वार सजाए मैंने, श्रुति अतीत वह क्यों इस तन के तार बजाए मैंने। कुब्जा आगे कहती है कि वह तो जिसकी मैं प्रतीक्षा कर रही हूँ वह कृष्ण तो मेरे अंदर ही है, मेरे भीतर ही है। मैं व्यर्थ ही उनको अपने हृदय से बाहर की वस्तु मान रहा हूँ, अप मान रही हूँ, अपने हृदय के बाहर की बात मान रही हूँ, वो तो मेरे हृदय में ही है। और जो द्वार मैंने सजाए हैं ये निरर्थक ही मैंने द्वार सजाए हैं, उनके आगमन के मैंने द्वार सजाए हैं, जबकि वो तो मेरे हृदय में ही बसे हुए हैं। तो ये भान कुब्जा को होता है और उस भान के आते ही वह कृष्ण को अपने मन में पाकर के अत्यंत ही मुग्ध है। क्यों धृत दीप जलाए मैंने, माखन चोर न आया, फिर भी अंतर में तो आया, वह नव घन मन भाया। कुब्जा कहती है कि क्यों कर मैंने उनके प्रतीक्षा में दीप जलाए, क्यों कर मैंने उनके प्रतीक्षा में अपने हृदय के दीप जलाए, जबकि वह तो मेरे अंदर ही है, मेरे मन में ही है और मेरे अंतर में रहते हुए वह मेरा ही है। इस भान को मैं भूल बैठी थी, आज तो वह मेरे अंतःकरण में ही मुझे दिखाई दे रहा है। स्नेहहीन दीपक सो जावे, सजग सजल लोचन तो, फीके पड़े सुमन, चिंता क्या अनुरंजित यह मन तो। कृष्ण की प्रतीक्षारत कुब्जा फिर कहती है कि कृष्ण की प्रतीक्षा में जो दीप मैंने जलाए हुए हैं वे दीप बुझ भी जाए तो क्या, मेरे लोचन के दीप तो जलते ही रहेंगे। ये पराग, ये पुष्प, ये फूल उनकी प्रतीक्षा में मुरझाए तो क्या, मेरे मन उनके अनुराग से अनुरंजित है। इस प्रकार से कुब्जा अपने लोचन को दीप बनाकर और अपने मन को कृष्ण के अनुराग में अनुरंजित कर इस बात से कृष्ण का जो प्रतीक्षा है, उस प्रतीक्षा के क्षण को वह बड़े ही आनंद के साथ ले रही है, क्योंकि वह जानती है कि कृष्ण मेरे अंदर ही बसा हुआ है। मेरा अतिथि देव आए तो मैं सिर माथे लूँगी, उसने मुझको देह दिया, मैं उसे प्राण भी दूंगी। कुब्जा कहती है कि वह विश्वासघाती कृष्ण जो आज मेरा अतिथि है, वह मेरे पास आएगा तो उस अतिथि के आगमन को, उनके आगमन को मैं अपने सर माथे पर लूँगी। उन्होंने मुझे देह दी है, अर्थात मेरे शरीर में व्याप्त कुबड़ को निकाल करके मुझे सरल बनाया है, सुंदर बनाया है। तो उन्होंने मुझे मुझे जो यह देह दी है, उन्हीं अनुकंपा से मुझे यह देह प्राप्त हुई है, तो मैं उनको प्राण तक देने की बात आएगी तो मैं पीछे हटूंगी नहीं। इस प्रकार से कृष्ण की प्रतीक्षा में रत कुब्जा कृष्ण के आगमन के साथ ये समर्पण लेती है कि मैं उनको प्रेम, प्यार और अपनी समूची प्राण भी यदि उनको मुझे देने पड़े तो मैं उनको देने के लिए हिचकिचाहट से नहीं भरूंगी। धड़कन वक्ष वक्ष में है वह फड़क बान भुज मेरे, मिले मिलन में अंत मुझे तो सफल सभी रुज मेरे। कुब्जा आगे कहती है कि कृष्ण इस दिल में है, इस हृदय में है, और ये हृदय कृष्ण के वियोग में धड़क रहा है। वह हृदय को कहती है कि तू धड़क मत, क्योंकि तेरे हृदय, क्योंकि तुझ में कृष्ण की व्याप्ति है। इससे तो जो मेरी वाम भुजाएं हैं, जो मेरी दाहिनी भुजा है, वह यदि फड़कती है तो यह मेरे लिए शगुन होगा, क्योंकि माना जाता है कि यदि शरीर का दायां अंग फड़कता है तो निसंदेह मिलन का संदेश देता है। तो वह अपने हृदय को धड़कने का की मनाही करती है और ये कहती है कि यदि मेरे शरीर का जो दाहिना अंग है वह फड़केगा तो निसंदेह कृष्ण से मिलाप मेरा होगा। इस प्रकार के शकुन वह अपने मन में विचारती है। गई भ्रांतियाँ रहे श्रांतियाँ रहे क्रांतियाँ चाहे, नटवर तेरा नाट्य बंध निज संधि शांति निर्वाहे।
कुब्जा कहती है कि सारी भ्रांतियाँ चली जाएं, क्योंकि कृष्ण हमारे अंदर ही है, हमारे अंतस में है और अब कृष्ण को पाने के लिए कोई भी क्रांतियाँ नहीं रहे, किसी भी प्रकार का संघर्ष नहीं रहे। कृष्ण जिस प्रकार से निर्वाह करना चाहता हो उस प्रकार से निर्वाह करे, लेकिन इस मन के अंदर चूँकि कृष्ण की व्याप्ति है तो यह मन भी एक प्रकार से शांत बना रहे, अधीर न हो, व्यग्र न हो, यही कुब्जा की कामना है। क्रांति हो चुकी श्रांति मेट, अब आ मैं व्यजन करूंगी, मोती न्योछावर करके वे श्रम कण बीन धरूंगी। कुब्जा कहती है कि कृष्ण की प्रतीक्षा में जितनी भी क्रांति हो सकती थी, जितना भी विह्वलता थी, वह सब शांति में परिणित हो गई। शांति में परिणित हो जाए और मैं कामना करूंगी कि वह जैसे ही आए तो उनके आगमन को मैं सहज रूप से आनंदचित्त होकर के उनके आगमन को स्वीकार करूंगी और अनवरत मोती उनके पथ के ऊपर उनके आगमन की खुशी में बिखेरूंगी। और इस प्रकार से कुब्जा कृष्ण के आगमन को शांति के रूप में स्वीकार करती है। मेरा ही अधिकार यही सुन राधा रुष्ट न होगी, दासी को वंचित कर तेरी रानी तुष्ट न होगी। आगे कुब्जा के भाव में परिवर्तन आता है और कुब्जा कान्हा को कहती है कि तेरे आगमन के कारण जो राधा है, राधा में रुष्ट, राधा रुष्ट नहीं होगी, क्योंकि राधा जानती है कि मैं उनकी दासी हूँ और दासी का जो भाव है वो भाव उनके मन के अंदर, राधा के मन में मेरे प्रति अनुराग ही पैदा करेगा। इसलिए कृष्ण यदि आते हैं, राधा के, राधा को छोड़ करके भी यदि आते हैं तो इस बात से राधा रुष्ट नहीं होगी, बल्कि उसको संतुष्टि होगी कि कृष्ण मुझे छोड़ करके मेरे पास से यदि गए हैं तो वे अपने दासी के समीप ही गए हैं। इस प्रकार से कुब्जा अपने स्वयं को कृष्ण की दासी समझकर यह मानती है कि राधा के मन में किसी भी प्रकार की व्यथा कुब्जा को लेकर या कुब्जा का कृष्ण के प्रति प्रेम को लेकर के नहीं होगा।
वह ब्रज रानी भी नारी है, यह सरला भी नारी, आत्मसमर्पण में दोनों जन हम समान अधिकारी। कुब्जा राधा के प्रति अत्यंत ही सरल होकर के, सहज होकर के और कहती है कि यदि कृष्ण राधा को छोड़कर मेरे पास आएंगे तो भी क्या होगा, क्योंकि राधा ब्रज की रानी है और मैं मैं भी सरल रानी हूँ, मैं भी उनके प्रेम में पगी हुई हूँ। तो हम दोनों को ये अधिकार प्राप्त है, राधा को भी और मुझको भी, कि कृष्ण हमारा है। तो चूँकि वह ब्रजरानी भी कृष्ण की है और मैं सरला कृष्ण की अनुकंपा से बन करके उन्हीं की हो चुकी हूँ, तो हम दोनों को समान अधिकार प्राप्त है। इस प्रकार से कुब्जा किसी भी प्रकार के सोतिया डाह को अपने हृदय में नहीं लाती और न ही राधा के सम्मुख यह प्रश्न खड़ा करती है कि राधा सोतिया डाह कृष्ण और कुब्जा के प्रेम को लेकर के अपने मन में पालती होगी। इस प्रकार से नारी ही नारी की वेदना, नारी ही नारी के प्रेम को समझ सकती हैं, इस भाव को लेकर के कुब्जा ने यहाँ अपने इस प्रकार के बात को प्रस्तुत की है। एक पुरुष से पोषिता ने सहज किसे न मिलाया, पर मेरा नारित्व निहित था तूने आप जिलाया। कुब्जा कहती है कि एक ही पुरुष से हम पोषित हैं, कृष्ण से राधा भी पोषिता है और कृष्ण से मैं भी पोषिता हूँ। एक ही पुरुष से हम दोनों ही पोषिता हैं। राधा के प्रति कृष्ण का अनुराग अपनी जगह है, लेकिन मेरे प्रति जो कृष्ण का अनुराग है, मेरे हृदय में जो प्रेम की दुंदुभी है, वो कृष्ण ने ही बजाई है। कृष्ण के मिलन से ही मैं पोषित हुई हूँ, कृष्ण के मिलन से ही मैं सरल बनी हूँ और कृष्ण के मिलन से ही मेरे में प्रेम और अनुराग पनपा है। इसलिए राधा यह बात बराबर बराबर समझती है, यह बात बराबर बराबर जानती है कि कृष्ण के प्रति जितना अधिकार राधा का है, कृष्ण के प्रति उतना ही अधिकार कुब्जा का है। अतः प्यार की समझ एक नारी के अंदर सहज हो सकती है कि दूसरी नारी कितना प्यार उसके प्रति या कृष्ण के प्रति पाले हुए है। कुबर न था कुंडली पकड़े, जकड़े मुझे पड़ा था, तूने कौन मंत्र फूंका, वह उठ हट दूर खड़ा था।
आगे कुब्जा फिर अपने शरीर में जो कुबर था उसको ध्यान में लाकर कहती है कि वह कुबर नहीं था, वह तो एक जकड़ा हुआ, एक इस प्रकार का एक जकड़ी हुई यंत्रणा थी। उस यंत्रणा को दूर करने के लिए हे कृष्ण तूने ही कौन सा मंत्र पढ़ा था कि जिससे वह कुबर मेरे शरीर से हटकर दूर छिटक गया था। तो यह तेरे प्रेम की या मुझ पर तुम्हारी यह अनुकंपा हुई, इस अनुकंपा की मैं बहुत ऋणी हूँ और इसी अनुकंपा के फलस्वरूप कृष्ण के प्रति कुब्जा के हृदय में प्रेम रोपित हो गया था। किंतु विरह वृश्चिक ने आकर अब यह मुझको घेरा, गुणी गारुड़िक दूर खड़ा तू कौतुक देख न मेरा। विश्वास को दे करके न आकर कृष्ण ने जो विश्वासघाती रूप कुब्जा के सम्मुख खड़ा किया है और जिसके कारण कुब्जा के मन में कृष्ण के प्रति जो विरह व्यथा है, यह विरह व्यथा मानो बिच्छू के डंक की तरह उसको डस रही है और लग रहा है कि वह इस विरह व्यथा के कारण अपने आप में कुंठित होती जा रही है, अपने आप में पीड़ित होती जा रही है। और वह यह कहती है कि तेरे पास कृष्ण सभी प्रकार के मंत्र हैं, तो सारे मंत्रों से तू मेरे विरह रूपी बिच्छू को डस सकता है, खत्म कर सकता है, लेकिन कृष्ण तू कहाँ है और मेरी इस विरह व्यथा को एक कौतुक की तरह, एक आश्चर्य की तरह से तू कहाँ से देख रहा है। तो कृष्ण के वियोग में जो कुब्जा की दशा है, वो दशा से परित्राण पाने के लिए वह कृष्ण को आमंत्रित करती है और बराबर कृष्ण की सुध लेती है को विश्वासघाती बन करके उससे दूर न रहे और विश्वास को पोषिता करके उसके समीप आए। तू न आज भी आवेगा तो मैं ही कल आऊँगी, कुछ न सही तो कुटुल भ्रुकटी तो तेरी मैं पाऊंगी। अब कुब्जा ने यह ठान ली है कि कृष्ण आए ना आए, क्योंकि वह तो विश्वास देकर गया था, कह करके गया था कि वो आएगा, लेकिन वह विश्वासघाती होकर के नहीं आया है। मेरी विरह व्यथा को परिश्रांत करने के लिए वह नहीं आया है, तो नहीं आया तो कोई बात नहीं, अब वह स्वयं ही कृष्ण के पास जाएगी। और दासी को भला क्या इनकार है? दासी के लिए तो अपने स्वामी के द्वार सदैव ही खुले रहते हैं। ये सोच करके कुब्जा मन में ठान लेती है कि कृष्ण उसके पास आए ना आए तो क्या वह कृष्ण के पास स्वयं ही जाएगी और जाकर के अपने हृदय की में जो विरह व्यथा है उस विरह व्यथा को शांत बनाएगी। यही कहेगा न तू उधरी निकली तू चेरी ही, हाँ हाँ मैं चेरी मैं चेरी तेरी ही तेरी ही। हठपूर्वक कृष्ण के पास जाऊंगी तो कृष्ण मुझको यही तो प्रताड़ना देगा कि तू अपने हठ के साथ मेरे पास आई है तो आखिर चेरी ही है। तो हाँ मैं चेरी हूँ, मुझे कृष्ण की चेरी कहलवाने में जरा भी संकोच नहीं है, जरा भी क्षोभ नहीं है। मैं तो चेरी हूँ और चेरी ही बनूंगी, ले बनी रहूँगी, लेकिन इसी रूप में मैं कृष्ण को प्राप्त करूँगी, कृष्ण के पास जाऊँगी, चाहे कृष्ण मुझे चेरी होने का कितना ही उलाहना क्यों न दे। गए हुए धन सा मन में ही रखूं क्या मैं तुझको, तो यह मेरा तन क्यों तूने दिया बनाकर मुझको। आगे कुब्जा कहती है कि हे कृष्ण, तेरी सुधियों को, तेरी स्मृतियों को, तेरे प्रेम को, तेरे प्यार को, तेरे अनुराग को क्या मैं गड़े हुए धन की तरह अपने हृदय में बसाए रखूं? अगर ऐसा ही था तो तेने मेरी कुबड़ को निकाल करके अपना अतिशय प्रेम को मुझ पर व्यक्त करके क्यों मुझे इस प्रकार के सुंदर रूप को दिया? तो जब ये रूप मुझे मिला है, जब रूप पिपासा मुझ में जागृत हुई है, तो मैं हर दशा में तुझको प्राप्त करूंगी, हर दशा में तेरे पास आऊंगी। कोई भी चेरी भाव, कोई भी दासी भाव मुझको तेरे समीप आने से रोकेगा नहीं। रोम रोम बस तुझे पुलक सा पाकर जड़ रह जाए, और उन्हीं चरणों में जीवन स्वेद बना बह जाए। कुब्जा कहती है कि मैं अपने रग रग से, अपने रोम रोम से मैं कृष्ण को प्रेम करती हूँ, मेरा अनुराग उनके प्रति रोम रोम से है और रोम रोम से कृष्ण के अनुराग में पक पक कर चाहे मेरी हंसी कितनी ही जड़ हो जाए तो हो जाए, उनके श्री चरणों में जब उन वे आएंगे तो उनके श्री चरणों में मैं अपना ये जो स्वेद है अपना जो श्रम है, कृष्ण को प्राप्ति करने का जो स्वेद है, उस स्वेद को अश्रु बन करके उनके श्री चरणों में उस अश्रु को रख दूंगी। तो इस तरीके से उसका जो समर्पण है कृष्ण के प्रति, कुब्जा का जो समर्पण भाव है कृष्ण के प्रति, वह अपने प्रेम को, अपने अनुराग की पुलक और अपना सारा जो आनंद जो उसको प्राप्त हो रहा है, उस आनंद को अश्रु में ढाल करके वो श्री कृष्ण के चरणों पर समर्पित कर देगी। पत्र पत्र में तेरी आहट चौंकाती आती है, किंतु प्रतीक्षा में ही बेला बीत बीत जाती है। फिर भी कुब्जा की प्रतीक्षा कृष्ण के प्रति है, फिर भी कृष्ण का साक्षात स्वरूप कुब्जा अपने समीपस्थ निहारना चाहती है और उसके आसपास के जो पत्ते पात पात जो हिलते ढुलते हैं, वह जैसे उसकी स्मृतियों को लेकर के उसके पास ही आते हैं और इस तरीके से वह कृष्ण को अपने समीप पाना चाहती है। कुब्जा कहती है कि हिलते डुलते पात की जो आहट है, वह आहट मुझे चौंकाती है कि शायद कृष्ण आ रहे हैं, कृष्ण आ रहे हैं, कृष्ण आ रहे हैं, लेकिन प्रत्येक आहट पर वे आते नहीं हैं और बरबस ही मेरा मन उद्विग्न होकर के और बरबस ही मुझे कचोटता रहता है। निद्रा तेरा स्वप्न ले गई, अरे सत्य सब आजा, जाग रही हूँ स्वागतार्थ में, ओ राजों के राजा। कुब्जा कहती है कि कृष्ण तेरी प्रतीक्षा में यह मधुर बेला बीतती चली जा रही है और मैं तेरी प्रतीक्षा में जागती रहती हूँ। निद्रा न आने के कारण सारे स्वप्न मेरे चले जाते हैं। मैं स्वप्न में भी तुझे नहीं पुकार पाती हूँ, क्योंकि तेरे न आने से मेरी आंखों की नींद भी चली गई है। और ऐसी दशा में, ऐसी स्थिति में कृष्ण तू आ, तू मेरे लिए कृष्ण नहीं है, तू मेरे लिए राजा नहीं है, तू राजाओं का भी राजा है। तो कृष्ण के प्रति कुब्जा का यह अनुराग भाव बारंबार कृष्ण से विनंती करता है कि तू आ और इस तरीके से मुझे प्रतीक्षारत मत रख, इस तरीके से मेरी आंखों में आंखों की नींद को छीने मत, आँखों की नींद भी यदि मेरे पास रहेगी तो सपनों में तुझे पुकारूंगी, लेकिन तेरे ना आने से मेरी आंखों की नींद भी चौपट हो गई है। तो ये जो दारुण दशा कृष्ण के वियोग में कुब्जा की बनी हुई है, इस दशा का भाव कुब्जा इस पंक्ति के अंदर प्रस्तुत करती है। अहो रात्र के पंख लगाकर सुधसी उड़ती हूँ मैं, तुझसे मिलने को अपने से आप बिछुड़ती हूँ मैं। कुब्जा कहती है कि कृष्ण तेरी तलाश में, कृष्ण तेरी खोज में मैं रात और दिन के पंख लगा करके और इस निस्सीम गगन में उड़ान भरती रहती हूँ। कहाँ है तू, कहाँ होगा तेरा रूप, कहाँ बैठा होगा तू, और मैं तुझे खोजती रहती हूँ, खोजती रहती हूँ और खोजने के इस प्रयास में मैं अपने से बिछुड़ती रहती हूँ। अर्थात अपना सर्वस्व भूल करके कुब्जा कृष्ण के को प्राप्त करने के लिए अनवरत रूप से वह दिन रात खोजती रहती है, दिन रात के पंख लगा करके वह खोजती रहती है कृष्ण को। और बड़ा कौतुक तो यह तू यहीं कहीं बैठा है, ओ कठोर कह किस कोटे में तू घुसकर बैठा है। कुब्जा कृष्ण को उलाहना देती हुई कहती है कि तू तेरे खोजने का मेरा उपक्रम बढ़ाता चला जा रहा है, मुझ में कौतुक पैदा करता चला जा रहा है। मैं जानती हूँ कि तू यहीं कहीं छुपा बैठा हुआ है। कृष्ण बाहर निकल, बाहर निकल करके आ, तू किस कोठे में बैठा हुआ है। यह तेरी दासी, यह तेरी चेरी तुझे पाने में दिन रात के पंख लगा करके सारे ठौर ठिकाने पर खोज रही है, जबकि वह जानती है कि तू यहीं कहीं आसपास उसके बैठा हुआ है। तेरी व्यथा बिना सुन मेरी कथा न पूरी होगी, तू चाहे जिसका योगी हो मेरा क्षणिक वियोगी। कुब्जा आगे कहती है कि कृष्ण तू आ, मेरे पास आ, और आकर के न आने की अपनी व्यथा बता कि अब तक तू मेरे पास क्यों नहीं आया। जब तक तू मेरे पास आकर के अपने अंतर की व्यथा मेरे सामने प्रकट नहीं करेगा तब तक मेरी कथा पूरी नहीं होगी। तू किसी का भी योगी हो, राधा के लिए कृष्ण योगी है, तू योगी है, किसी का भी योगी हो, किसी का भी अंतरंग हो, लेकिन ये कृष्ण जो तुझसे वियोग मिला है, जो तेरे कारण विरह व्यथा को मैं झेल रही हूँ, तो यू तू योगी किसी का हो तो हो, मेरे लिए तो तू वियोगी है। तो तू जब तक मेरे पास आकर के अपने न आने के कारण को नहीं बताएगा, तब तक मेरे हृदय की जो व्यथा है वो व्यथा मेरे हृदय से तिरोहित नहीं होगी। तेरे जन अगणित परंतु मैं एक विजनता तेरी, बस इतनी ही मति है मेरी, इतनी ही गति मेरी। और अंत में कुब्जा कृष्ण को कहती है कि तेरे तो अगणित दास हैं, समूची सृष्टि, समूची सृष्टि में रहने वाले जन तो तेरे दास हैं, मैं एक अकेली हूँ, मैं अकेली ही हूँ और मेरी जो गतिमति है, मेरी जो जीवन की दशा है, मेरी जीवन की नियति है, मेरे जो जीवन की स्थिति है, मेरा जो भी रूप है जो तुझसे ही प्राप्त हुआ है, वो सारी मेरी गतिमति मेरी ही है। तो ए मेरी गतिमति के रक्षक, ए मेरी गति के पालनहार, सेवनहार, तू ही मेरे लिए सब कुछ है। और मैं तो एकमात्र दासी हूँ, चेरी हूँ, तेरी अनुकंपा से ही पगी हूँ। तूने ही मुझे स्नेह दिया है, तूने ही मेरे प्यार हृदय में प्यार की हिलोर जगाई है, तो तुझको पाकर ही मैं अपने जीवन से मुक्ति पा सकूँगी। इस प्रकार हमने Dwapar में निहित Kubja अंश को देखा और पाया कि किस प्रकार कृष्ण ने कंस की दासी कुब्जा के शरीर में व्याप्त कुबड़ को दूर किया और किस तरह से कुब्जा प्रतिफल में कृष्ण के प्रति अनुराग से पगी और किस प्रकार से वह कृष्ण के अनन्य प्रेम में खोती चली गई और यहाँ तक कि उसने उस भाव को भी शिरोधार्य किया कि कृष्ण पर उसका उतना ही अधिकार है जितना कि राधा का अधिकार है। लेकिन इसके बाद भी जब कृष्ण उसे प्राप्त नहीं होते तो कुब्जा यह भी स्वीकार करती है कि कृष्ण औरों के लिए योगी होगा, उसके लिए तो वह वियोगी है। उसके वियोग में राधा कृष्ण के वियोग में कुब्जा को विरह रूपी वृश्चिक विरह रूपी बिच्छू उसे डंक मारे जा रहा है। उसकी कामना है कि कृष्ण उसके पास मिले और मिल कर के उसके विरह का जो ताप है, उसके हृदय की जो दग्ध अवस्था है, उसको वह दूर करे। और यही नीति, यही गतिमती कुब्जा की है और कुब्जा कृष्ण से प्रार्थना करती है कि कृष्ण यहीं कहीं उसके आसपास बैठा हुआ है, वो प्रकट होकर के उसके सम्मुख आए और उसके जीवन की जो भी आराधना है उस आराधना को संपूर्ण बनाए।